Hello friends, welcome back again to our YouTube channel. आज हम वीडियो में देखेंगे NaBH3CN sodium cyanoborohydride. ये भी क्या है, एक रिड्यूसिंग एजेंट है। हम रिडक्शन वाले यूनिट में ही इसको पढ़ रहे हैं, लेकिन इसका एक अलग तरीके से रिड्यूसिंग का काम है, है ना, उसको हम समझने का प्रयास करेंगे। यह प्योरली किसी न्यूट्रल रिएजेंट पे तो काम नहीं करता, लेकिन यह क्या करता है, रिएक्शन के बीच में जब हम इमीनियम आयन जब बनता है उसको ये रिड्यूस करने का काम करता है। समझेंगे इमीनियम आयन होता क्या है, ठीक है। सबसे पहले ये तो लिखो कि यह एक प्रकार का रिड्यूसिंग एजेंट है जो इमीनियम आयन का रिडक्शन एमाइन के रूप में करता है। मतलब इसका फायदा हम देखेंगे क्या होता है, पहले तो समझ लेते हैं सब चीज़ों को, ठीक है। इमीनियम आयन का प्रोडक्शन भी ड्यूरिंग द रिएक्शन होता है। जिस रिएक्शन में इमीनियम आयन का फॉर्मेशन होता है उसमें NaBH3CN द्वारा उसका रिडक्शन कराया जाता है, ठीक है। सबसे पहले इसका स्ट्रक्चर कैसा होगा देखो, बोरोहाइड्राइड में हम देखते थे यहाँ पे क्या होता था, हाइड्रोजन होता था, हाइड्रोजन के साथ साथ ये पूरा कॉम्प्लेक्स में नेगेटिव चार्ज, एक हाइड्रोजन को हम साइनाइड के द्वारा रिप्लेस करा दिए। क्यों करा दिए? बोरान की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा है, किससे? हाइड्रोजन से। तो हाइड्रोजन यहाँ पे क्या होगा, नेगेटिव चार्ज वाला होगा, तो नेगेटिव चार्ज वाले को साइनाइड वाले नेगेटिव लिगेंड से सब्स्टिट्यूट तो करा ही सकते हैं, ये सब्स्टिट्यूशन करा दिए हैं, ठीक है। इसलिए इसका स्ट्रक्चर जो है इस तरह से हो गया, ठीक है। ये जो है आपका एक रिएजेंट बन गया। देखो यहाँ पे क्या होता है, मैं पहले तो आपको इमीनियम आयन समझाता हूँ। ये प्राइमरी एमीन है, फर्स्ट डिग्री एमीन है, ठीक है, आर एन एच टू। ये क्या है, R C H O aldehyde. यहाँ डायरेक्टली मैं एल्डिहाइड से रिएक्शन करा रहा हूँ, देखते हैं बनेगा क्या। प्राइमरी एमीन को हम किस में कन्वर्ट करा रहे हैं, देखते हैं क्या बनेगा, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होता है, यहाँ का ऑक्सीजन और यहाँ का H two, H two O, H two O बना के बाहर निकल गया, ठीक है, जो ब्लैक ब्लैक में दिखाया हूँ। अगला है बनेगा क्या, आर, ये आर सी एच ऐसा ही है, डबल बॉन्ड, नाइट्रोजन के साथ में ये वाला डबल बॉन्ड बन जाएगा, और यहाँ पे क्या बनेगा, एन आर। अब यहाँ पे क्या होता है, प्रोटोनेशन होता है। प्रोटोनेशन कराने पर क्या होता है, यहाँ पे अमोनियम आयन बनता है, ठीक है। अमोनियम इमीनियम, इमीनियम आयन, ये आई होगा जी, इसको मैं गलत लिखा हूँ, इमीनियम आयन बनता है, पहले भी गलत लिख दिया क्या, नहीं ठीक है, इमीनियम आयन बनता है। अब इस इमीनियम आयन में इसका पीएच क्या होगा, फोर से फाइव तक होगा। इस इमीनियम आयन में NaBH3CN का जब के साथ में जब हम रिडक्शन करेंगे तो क्या होता है, इस कार्बन में एक हाइड्रोजन अटैच हो जाता है, जिससे ये वाला जो बॉन्ड है वो कहाँ शिफ्ट हो जाएगा, इधर शिफ्ट हो जाएगा, ठीक है, इधर शिफ्ट हो जाएगा। और यहाँ पे क्या अटैक कर लेगा, एक तरह से नया हाइड्रोजन ब्लैक कलर का जो हाइड्रोजन होगा यहाँ, यहाँ का वो अटैक करेगा। तो ये आ गया ब्लैक कलर का हाइड्रोजन, ठीक है। अब हाइड्रोजन का कलर भी होता है क्या सर? नहीं। ये बन गया क्या? Secondary amine. ये क्या बन गया? Secondary amine. देखो यहाँ पे नाइट्रोजन से एक आर ग्रुप इधर जुड़ा है, एक आर ग्रुप इधर जुड़ा है, मतलब प्राइमरी एमाइन को किसमें कन्वर्ट कर दिए? Secondary amine. इसमें क्या यूज हुआ हमारा? Sodium Cynoborohydride है ना, ये आपका Cynoborohydride, ठीक है। यहाँ पे मैं लिखा भी हूँ, यदि प्राइमरी एमीन का एल्डिहाइड के साथ रिएक्शन कराते हैं तो सेकेंडरी एमीन बनता है। यदि प्राइमरी एमीन का कीटोन के साथ रिएक्शन कराएंगे तो डायरेक्टली टर्सरी एमीन या फिर आइसोप्रोपिल एमीन हमको मिलता है, ठीक है। देखते हैं कैसे, दोनों ही मिलेगा। यहाँ पे आइसोप्रोपिल आप ऐड कर सकते हो, आइसोप्रोपिल एमाइन। तो वो तो कौन सा रिएजेंट आप यूज़ कर रहे हो, कौन कौन सा, अगर H plus use करोगे तो आइसोप्रोपिल एमाइन मिलेगा, H plus की जगह पे कोई एरोमेटिक एल्डिहाइड यूज़ करोगे तो फिर टर्सरी एमीन मिलेगा। देखते हैं कैसे, ठीक है। ये प्रोसेस वही है, एच टू और वो एच टू बनाएगा, बन जाएगा ये, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है। अब यहाँ पे जब हम रिएजेंट यूज़ करना चाहते कर रहे हैं, उसको किसके साथ यूज़ कर रहे हैं? अगर प्रोटॉन के साथ करेंगे तो प्रोटॉन कहाँ जाएगा? नाइट्रोजन में जुड़ जाएगा। उसके बाद में यहाँ से जो हाइड्रोजन आएगा वो कहाँ जुड़ेगा? कार्बन में। इस तरह से हमको क्या मिला? आइसोप्रोपिल ग्रुप मिला, ठीक है। मैं इसको रेड से कर दे रहा हूँ क्योंकि रेड से मैंने इसको यहाँ पे दिखाया है। अब ब्लैक वाला जो है ब्लैक में आके ऐड हुआ, ठीक है, समझ में आ जाएगा। अब यहाँ पे अगर हम NaBH3CN के साथ साथ में वाटर के साथ में एल्डिहाइड यूज़ करें, एल्डिहाइड को भी कैसा एरोमेटिक एल्डिहाइड, तब क्या होता है, इसका जो H वाला पार्ट है वो कार्बन पर अटैक होता है, क्योंकि यहाँ पे बल्कि ग्रुप यहाँ पहले से प्रेजेंट है, ये बल्कि बल्कि ग्रुप यहाँ पे नहीं आ सकता। और रिडक्शन कहाँ होता है, इस ऑक्सीजन का रिडक्शन होकर एच टू बन के बाहर निकलता है। अब जो यहाँ पे मतलब यहाँ पे क्या हो जाएगा, एक हाइड्रोजन इधर आ जाएगा, ये वाला बॉन्ड टूट जाएगा, सिंगल बॉन्ड जो होगा वो नाइट्रोजन से अटैच हो जाएगा। मतलब यहाँ पे ऑलरेडी क्या हुआ, एक हाइड्रोजन आ चुका है, ठीक है। तो इस तरह से नाइट्रोजन से एक दो तीन, तीन के तीन क्या है, आर ग्रुप जुड़े हुए हैं, ये बन जाता है आपका टर्सरी एमीन। कोई दिक्कत नहीं है, बस आपको रिएजेंट के साथ में जो सप्लीमेंट्री लगता है उसको आपको चेंज करना है, इसका मीडियम चेंज करना है। एल्डिहाइडिक सॉल्यूशन में ये होगा और एक्वा सॉल्यूशन या प्रोटोनिक सॉल्यूशन में ये होगा, ठीक है। एल्डिहाइडिक सॉल्यूशन यदि होगा तो ये बनेगा और प्रोटोनिक सॉल्यूशन होगा तो ये बनेगा। क्लियर है? इस तरह से Sodium Cynoborohydride का यूज होता है। देखो मैं ये वीडियो जो है ना घर में शूट कर रहा हूँ और हाथ से मोबाइल पकड़ के शूट कर रहा हूँ, तो इसमें जाहिर सी बात है थोड़ा हिलेगा ये, है ना, क्योंकि अभी मैं घर आया हुआ हूँ और जो है अपना जो प्लेस है जहाँ मैं डेली शूट करता हूँ वहाँ शूट नहीं कर रहा हूँ, ठीक है। वहाँ स्टैंड है, यहाँ स्टैंड नहीं है, पर मैं काम चलाने का प्रयास कर रहा हूँ, ठीक है। तो थोड़ा सा अगर पिक्चर्स इधर उधर हिलते हैं तो उसके लिए सॉरी, ठीक है। और एक चीज़ और आपको बता दूं कि पढ़ाई जो है स्टार्ट कर दो जी। अब दिसंबर ख़त्म होते ही लास्ट में या फिर फर्स्ट जनवरी में आपका जो होगा एग्ज़ाम चालू हो जाएगा, है ना। तो बी सीरियस, और दिक्कत हो तो बताओ, है ना, कोई चीज़ का, है ना। सो thank you for, क्या बोलना चाहिए, वीडियो में बने रहने के लिए, है ना, ठीक है, ओके।